खबर मध्य प्रदेश के रीवा से है, जहां विश्वविद्यालय थाना क्षेत्र अंतर्गत निराला नगर में नाले के पानी पीने को मजबूर है झुग्गी झोपड़ी के रहवासी। आपको बता दें कि यहां कई वर्षों से झुग्गी झोपड़ी के रहवासी नाले के पानी पीने को मजबूर हैं। वहीं नाले के पानी में ही स्नान करते नजर आते हैं। स्थानीय लोगों का कहना है कि ना यहां पर आज तक आवास योजना का लाभ मिला और ना ही यहां पर सुलभ कॉम्प्लेक्स है। गंदे नाले के पानी में ही यहां के लोग स्नान करते हैं। बरसात में तो यहाँ काफी कठिनाइयों का भी सामना करना पड़ता है। नाले का पानी घरों के अंदर तक घुस जाता है। वहीं स्थानीयों का कहना है कि जब चुनाव आता है तब वोट मांगने लोग आते हैं, लेकिन चुनाव के बाद जनप्रतिनिधियों का यहाँ आना बंद हो जाता है। अब आप खुद ही देख सकते हैं कि यहाँ के रहवासी किस तरह रह रहे हैं। जब हमारी टीम ने इस निराला बस्ती का निरीक्षण किया तो देखा कि कई स्थानीय लोग नाले के पानी में ही नहाते नजर आए हैं और वही नाले के पानी को पीते भी हैं। आइए अब आपको सीधा ले चलते हैं निराला बस्ती की ओर और जानते हैं कि स्थानीय लोगों का इस विषय पर क्या कहना है।
थोड़ा थोड़ा ऐसे, ओके ओके, ओ भाई, हाँ ऐसे ऐसे, हाँ हाँ हाँ, बस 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 बस, भरत रहा भरत रहा, नहीं बाहर नहीं, बाहर ना जा, बाहर बाहर। अच्छा।
हमका नाम है सुनीता बंसल।
यहाँ कब से रह रहे हैं, क्या समस्या है?
यह साठ सत्तर साल से रह रही, साठ सत्तर साल से। हम आप आज आप पूरी एंटे खत्म हो गए, सास ससुर हमारे एंटे खत्म हो गए, अब हम लोग रह गए हैं। अब देखो हमारी उम्र बुढ़े हो चुके हैं, हैं? और कोनो सुविधा है नहीं।
क्या परेशानी है? घर वर मिलने का वहाँ पर कहीं आवेदन दिया?
घर मिलने का कहाँ चार पाँच लाख रुपया लेते हैं तब फिर मकान दे ही।
भैया कॉलोनी
हम लोग कहाँ पाई चार पाँच लाख रुपया तो दे ही।
प्रधानमंत्री आवास योजना नहीं मिल रही है?
अबे कुछ नहीं मिली है।
पानी वानी कैसे पीते होंगे आप लोग?
पानी वानी तो गड्ढा से ले आई थी, वह नाला है ना, वहाँ पाइप फोड़ के पाइप लगाए के फिर भरी थी।
ऐसे घूस के कंधे में पानी में।
रास्ते वास्ते कैसे समझ जहिया नहीं रहे तो
हाँ, फिर मने कॉलोनी कॉलोनी बाई जी अरे पानी दे दे, बहन जी अरे पानी दे दे, दो डब्बा, ये मेरे के काम चला था। हम घर घर पानी मांगती।
घर घर पानी मांगते हैं। बरसात के दिनों कैसा हाल होता है यहाँ?
अब बरसात के दिन में यही हाल होती है, सब दिन यही हाल ही है। जब बरसात आ जाता है ना, जब वहाँ खूब नहर चले लागत ही ना तो बूड़ जाते, तो मने ताके रहते कि यह कुछ खाली हो तो पानी भरी तो पीने का मिले। ये में के है, यह सुविधा नहीं आए कुछ।
क्या क्या चाहते हैं, क्या क्या मदद हो आप,
हम लोग चाहते कि नल वल हो जाए या रोड बन जाए, घर बन जाए, और क्या चाहिए अब।
हमारा नाम बिटोल।
क्या परेशानी है आप?
परेशानी ये है रहने बसने की, ये झुग्गी झोपड़ी बारिश में हम रह नहीं पाते हैं। हैं बुढ़े आदमी कीचड़ माटी में गिर जाते हैं और न पानी का सुविधा, ना रहने के सुविधा, ना खाने के सुविधा। सरकार कोई चीज़ तो दे नहीं रखा है हमें। आज पचास साठ साल की उम्र हो चुकी, जाएं तो जाएं कहाँ? मजदूरी करेंगे तब खाएंगे और नहीं मजदूरी करेंगे तो बैठे रहेंगे कि सरकार को कोई चिंता नहीं है कि ये यहाँ पड़े हैं गरीब लोग।
वोट लेने के लिए वोटर I D बनी,
वोट लेने के लिए तो ऐसा आएंगे कि अब जैसे मेरा बाप दादा हो और वैसे मजदूर वैसे नहीं ध्यान करेंगे। जहाँ वोट निकल गया तो कोई बात कुछ नहीं मिलता।
अनाज मिलता है?
मिलता तो फिर किस बात को?
आवास योजना की क्या स्थिति? कोई अधिकारी आया था, आवास योजना नहीं मिला पक्का मकान,
अभी कुछ नहीं मिला, कुछ नहीं है।
शौचालय की व्यवस्था, पानी पीने का क्या है, नहाने का क्या है?
ये नाला के वो एक नलका लगा हुआ है छोटा से, क्या पता नीचे से उसके नाला भी के पानी जाता हो तो उसी में से पी रहे हैं, उसी में से नहा रहे हैं, उसी में से कपड़ा धो रहे हैं।
जब कहीं पानी नहीं आता तो क्या नाले का पानी पीते हैं?
और क्या करा जाए, दूर जाएंगे नहीं नाला के पानी पिए। ये बात है सर। अगर इतनी मदद सरकार कर देना तो इन कितना गरीब लोग दुआ देंगे। ये छोटे छोटे बच्चे ये नाला से घुस के जाएंगे हैं। सरकार को ये नहीं समझ आ रहा है कि कम से कम ये चालीस पचास साल के बासिंदा हैं तो कम से कम इनको भी तो कुछ साधन दे दें, तो ये दे नहीं रहे हैं। अब क्या करा जाए।
आधा पैसा खाए जा।
हमारा लल्लू बंसल, निराला नगर।
ये कौन सी बस्ती है, क्या क्या परेशानी है?
यहाँ हो गया पानी की तकलीफ है, वहाँ गड्ढा से पानी भरते हैं और यहाँ रोड से पानी अंदर जा रहा है जी।
आवास और शौचालय क्या व्यवस्था,
आवास शौचालय वहाँ पे बना हुआ है, तो अब जिससे पैसा वो ले रहा है, जो गरीब आदमी है तो वहाँ कैसे जाए, कैसे रहे, तो वहीं कीचड़ पड़ा है।
कितने पैसे मांग रहे हैं?
पैसा अब बीस हज़ार रुपये बोलते हैं कि जमा करो, और इसके बाद किस्त वाई किस्त देना और नल बिजली का पैसा अलग से लगे, तो हम लोगों के पास इतना होता तो अलग से ज़मीन न खरीद लेते।
पानी की व्यवस्था क्या है आप?
पानी की व्यवस्था यहाँ जाते हैं पुलिया से भरने, आइए कि यहाँ पे नाला पे पानी भरते हैं जी।
नाले का पानी, गंदा पानी पीते हैं।
हाँ, मतलब पाइप लगे हुए नल से नाला में।
शौचालय की क्या व्यवस्था? शौचालय कहाँ है?
शौचालय हमारे पास नहीं है साहब, वहाँ हम जाते हैं बगार में, पैसा नहीं था नहीं बनवाए।
खुले में।
कब से आप यहाँ रह रहे हैं?
यहाँ हम लोग हम तो रह रहे हैं सन चौरासी से,
अभी तक आज तक यहाँ कोई निर्माण नहीं।
यहाँ कोई कुछ नहीं सुनता,
अधिकारी कोई आता, कोई नेता आया आश्वासन देने,
अभी कुछ ही नहीं आए, कोई नहीं आए।
वोट मांगने आते हैं,
वोट वाले तो सब आते हैं जी।
वोट लेके चले आए।
जी।
क्या नाम है आपका?
लल्लू बंसल।
राकेश बंसल। और यहाँ पे ना स्कूल है बच्चों के लिए, ना तो यहाँ रोड है, ना तो घर है, ना ज़मीन है। हम लोग कम से कम यहाँ पचासन साल से हमारे माँ बाप हम लोग झुग्गी झोपड़ी में रहते हुए हैं, बगैर क्योंकि यहाँ पे कोई सेवा उपलब्ध नहीं है।
आवास की क्या सुविधा है यहाँ पे रहने के लिए?
आवास कोई हमारे यहाँ नहीं आया, आवास हमको लोगों को नहीं मिला है। न कोई रोड दे नहीं रहे तो आवास कहाँ से देंगे, पानी दे नहीं रहे, स्कूल दे नहीं रहे तो ये कहाँ से मिलेगा।
शौचालय की व्यवस्था क्या है यहाँ?
ना शौचालय है, ना कुछ भी नहीं है यहाँ पे, कुछ सब पूरी तरह से खाली है।
बरसात के दिनों यहाँ क्या हाल होता होगा?
बरसात में हम लोग गुजारा करते हैं, पन्नी उन्नी लगा करके हो गया। बगा कोई भी नहीं आता है सुनने, कहने भी जाते तो कोई सुनने के तैयार भी नहीं है।
अधिकारी नेता कोई आता है सर? पानी वानी पीने कहाँ जाते?
पानी वानी यहीं पे नाला के पीते हैं, जो चलता है पाइप से वही पीते हैं। बकाया का हमारे यहाँ न हेड पंप है, न पानी पाइप है, कुछ भी नहीं है। कुछ लोग यहाँ की समस्या कोई सुनने का करने का कोई तैयार नहीं। इसको एकदम कचरा बना के, सरकार कचरा खुद ही बनाया है, यहाँ के लोग कचरा बन चुके हैं। सरकार ने कचरा यहाँ के बना दिया है। यहाँ के कोई सुविधाएं नहीं, न रोड है, न स्कूल है, न पानी है, न कुछ भी नहीं। हम लोग जैसे जी रहे हैं तो हम लोग जानते हैं कि कैसे जी रहे हैं।
मुकेश कुमार बंसल।
यहाँ कितने सालों से रह रहे हैं, क्या परेशानी है यहाँ पे?
यहाँ तो पचास चालीस पचास साल से रह रहे हैं।
क्या समस्या आ रही है यहाँ?
यहाँ समस्या ये है कि ये नाला जो है बना नहीं आज तक। इतनी बार पार्षद हुए, विधायकी हुई, लेकिन देख जाते हैं इसको बनाते नहीं हैं। इसकी वजह से परेशानी बहुत आती है।
आवास, शौचालय और पानी की व्यवस्था क्या है यहाँ पे?
शौचालय बनवाए थे अब शासन ने, तो बना हुआ है, वो जाम है इस समय, तो वो भी तकलीफ है, टॉयलेट वाली तकलीफ बन रही। और अंदर तो और भी कीचड़ बहुत होता है, न रास्ता बना है न कुछ।
घर की व्यवस्था, रहने की व्यवस्था क्या है?
झुग्गी झोपड़ी ऐसी ही बनी है, देख रहे हैं आप लोग,
प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ नहीं मिला?
कोई भी लाभ नहीं मिला।
और क्या परेशानी?
और परेशानी यही है कि कीचड़ में रहते हैं हम लोग, बरसात में पानी अंदर आ जाता है। सब खाने पीने में हो गया, मजदूरी करते हैं तो खाते हैं, कुछ नहीं मिलता।
खाने पीने में का जीवन कैसे हो रहा है? खाद्यान्न नहीं मिलता?
राशन कार्ड भी नहीं बना है, वोटर आईडी बनी है, नहीं बना है।
वोटर I D बनी है लेकिन राशन कार्ड नहीं बनी। और क्या परेशानी है?
और हो गया यही परेशानी है कि आवास मिल जाए। यहाँ के हम लोग आवासी हैं रहने वाले, आज हमारे बाप दादा यहाँ पचास साल से रह रहे हैं, आज तो है ही नहीं, हम लोग रह रहे हैं। अभी प्रूफ भी बना है पचास साल का, जितने दिन का राशन कार्ड बाप पापा का हमारे।
रात उत में जानवर तो नहीं आते घर में?
जानवर वानवर तो नहीं आते हैं, फिर कभी कदार आ जाते हैं बिच्छू उच्छू। यही।